Hi friends, cookwithnishu में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट मिनी रसगुल्ले की रेसिपी। ये बहुत ही इंस्टेंट बनेगी और बहुत ही यम्मी होगी। मात्र दो ही तीन चीज़ों से तैयार हो जाएगी। चाहे कोई भी फेस्टिवल हो या आपको हल्का फुल्का मीठा खाने का मन कर रहा हो तो आप इसे इंस्टेंटली बना के इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे एक थैली दूध ले लिया है, यानी कि आधा लीटर। अब हम एक पैन लेंगे। पैन में हम दो टीस्पून पानी डालेंगे। फिर इसका जो दूध हमने लिया है उसे ऐड करेंगे। पानी डालने से जो हमारा दूध है बिल्कुल भी नीचे से जलेगा नहीं। अब इसे हम बॉईल होने के लिए गैस पे रख देंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा दूध अच्छी तरीके से बॉईल हो रहा है। अब इसे हम गैस से नीचे उतार लेंगे। तो चलिए मैं इसे नीचे उतार लेती हूँ। फिर यहाँ मैं लूँगी एक चम्मच विनीगर और इसमें हम दो चम्मच पानी ऐड करेंगे। तो देखिए मैंने दो चम्मच पानी ऐड कर दिया है। इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम दूध में थोड़ा थोड़ा करके दो से तीन बार डालेंगे और अच्छी तरीके से इसे मिलाते रहेंगे ताकि हमारा दूध बहुत ही अच्छी तरीके से फट जाए। तो देखिए यहाँ पे मैंने दो से तीन बार इसमें मिला दिया है और जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे दूध का अच्छे से छेना बन चुका है, ये अच्छे से फट गया है। तो इसी तरीके से हमें इसे तैयार कर लेना है। अब इसके बाद मैं इसे अच्छे से चलाने के बाद इसमें एक कप ठंडा पानी डालूँगी। ध्यान रखें ठंडा पानी ज़रूर डालें, क्योंकि ठंडा पानी डालने से जो हमारा छेना है वो बहुत ही सॉफ्ट रहेगा, वरना गर्म पानी में ये थोड़ा खींचा खींचा सा हो जाएगा। अब हम एक बाउल में एक कॉटन का कपड़ा ले लेंगे और फिर इसके बाद जो हमने छेना बना के तैयार किया, यानी कि जो दूध हमने लिया था फाड़ के, उसे हम इसमें डालेंगे और अच्छी तरीके से छेना को बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए इसमें से सारा पानी हम पहले छान लेंगे और इस पानी को हटा देंगे। तो यहाँ पे मैंने सारा पानी अच्छी तरीके से छान लिया है। इसी तरह से हम इसे दूसरे बाउल में रखेंगे और इसे ठंडे पानी से, दो कप पानी से इसे हम अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे ताकि इसमें जो खट्टासपन है, जो हमने विनीगर डाला था, उसका फ्लेवर एकदम हट जाए, ये एकदम क्लीन हो जाए। तो देखिए ये एकदम अच्छे से क्लीन हो चुका है। अब इसका हम सारा पानी अच्छी तरीके से निचोड़ के निकाल देंगे। तो देखिए इस तरह से टाइटली इसे करने के बाद इसका सारा पानी निकल चुका है। हम कम से कम इसे आधा घंटा तक इसे इसी तरह से रख देंगे ताकि इसका सारा पानी अच्छी तरीके से निकल जाए। तो देखिए इसका सारा पानी निकल चुका है, आधा घंटा पूरा हो चुका है। मैं आपको चेक करा देती हूँ।
जो हमारा छेना है एकदम ड्राई है और एकदम अच्छा परफेक्ट बना है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे अच्छी तरीके से। तो देखिए जितने भी छेना है उसे मैंने सारा प्लेट में निकाल लिया है। अब हम अपने छेने में आधा चम्मच यानी कि सिर्फ वन टीस्पून ही मैदा ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से हाथ से मिक्स कर लेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। इसे मिक्स करने के बाद हम अच्छी तरीके से इसे मसल लेंगे। ध्यान रखें कि ये स्टेप हमें प्रॉपरली कर लेना है। कम से कम दो से तीन मिनट तक इसी से जो हमारा छेना है जो हम बनाएंगे रसगुल्ले वो एकदम स्पॉन्जी बनेंगे। तो इसे इसलिए दो से तीन मिनट तक कंटिन्यूस हमें करना ही करना है। तो देखिए इसे मैंने यहाँ पे अच्छे से कर लिया है। अब इसे हम एक डो के फॉर्म में कर लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं ये तेल यानी कि ऑयल रिलीफ कर रहा है। आप देखिए एक साइन सी आ गई है हमारे हाथों में। अब इसकी मैं छोटी-छोटी लोइयां, हम मिनी रसगुल्ले बना रहे हैं इसलिए एकदम छोटी-छोटी लोइयां इसकी हम ले लेंगे। तो यहाँ पे इसकी जितनी भी लोइयां बनेगी हमें छोटी-छोटी एक बराबर लोइयां बना लेनी है। तो मेरी सारी लोइयां रेडी है। अब इसे हम हाथ में अच्छे से रसगुल्ले का शेप देंगे। ध्यान रखेंगे कि इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स ना हो। जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें बिल्कुल क्रैक्स नहीं हैं। और ये देखिए कितना तेल रिलीफ कर रहा है, यानी कि एकदम परफेक्ट है हमारा बनने के लिए। अब हम सारे रसगुल्ले इसी तरह से बना लेते हैं। इसे कॉटन के कपड़े से ढक के रख देते हैं। फिर यहाँ पर मैं लूँगी चाशनी बनाने के लिए एक कप चीनी। जिस कप से हम चीनी लेंगे उसी कप से मेजरमेंट करके हम तीन कप पानी इसमें डालेंगे और इसे हम कवर कर देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से बॉईल हो जाए। तो देखिए तीन से चार मिनट में ये अच्छे से बॉईल होने लगा है। इसी स्टेज पे जो हमारे रसगुल्ले हैं हम एक एक करके उसे डालेंगे। ध्यान रखेंगे कि एक एक ही करके डालें, सारे रसगुल्ले एक साथ न डालें वरना इसका टेम्परेचर लो हो जाएगा। तो देखिए मैंने अपने सारे रसगुल्ले डाल दिए हैं। अब इसे हम स्लो फ्लेम पे कवर करके कम से कम आठ से नौ मिनट तक पका लेंगे। तो देखिए मैंने इसे सात मिनट बाद ओपन किया है। ये काफ़ी अच्छे से फूल चुकी हैं, काफ़ी बड़े होंगे, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे मैं टेस्ट के लिए इसमें डाल रही हूँ इलायची पाउडर। अगर आपको पसंद हो तो डालिए, वरना आप यहाँ पे केसर, केवड़ा कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसे फिर से अच्छे से मिक्स करके फिर से कवर करके कम से कम पाँच से छः मिनट तक और इसे अच्छे से बॉईल होने दूँगी। पाँच से छः मिनट पूरे हो गए, जैसे कि आप देख रहे हैं ये और भी बड़े हो गए और काफ़ी अच्छे लग रहे हैं।
मैं आपको चेक करा देती हूँ, देखिए कितने अच्छे बने हैं। अब इस स्टेज पे हम अपने गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे निकालेंगे। तो आप देख रहे हैं ये कितने अच्छे लग रहे हैं और कितने स्पॉन्जी बने हैं। मैं आपको एक रसगुल्ला दिखा भी देती हूँ। देखिए कितने जूसी हैं और मैंने इसे दबाया है, फिर भी ये देखिए सीरा में जाने के बाद ये फिर से परफेक्ट रसगुल्ले बन चुके हैं। इसे हम एक घंटा फ्रीज में रखेंगे और एक घंटे बाद देखिए मैंने इसे निकाला है, ये कितना अच्छा लग रहा है। अगर आप लोगों को हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई रेसिपी के साथ। बाय।